हलो दोस्तो स्वागत है आप सभी को अमारे इस YouTube चनल पे दोस्तो आज कुडियों में आपको ताओंगा किस तरीके से आप Gmail एकाउंट को डिलेट कर सकते हो Gmail account और Google account दोनों सेम होता है तो आज की उडियो में आपको उता हूँगा किस तरीके से आप Google account को delete कर सकते हो 2023 में तो Gmail account को delete करने के लिए आपको Gmail के official application को open कर देना है तो जैसे आप Gmail application को open करते हो कुछ इस तरह interface आयाता है तो Gmail ID को delete करने के लिए आपको इस profile वेल आइकन पर क्लिक कर देना है तो जैसे आप profile वेल आइकन पर क्लिक करोगे एक new page open हो जाएगा तो यहाँ पे आपको अपना सभी Gmail ID शो करेगा जो आपकी phone में login है इसके बाद यहाँ पे आपको अपना Gmail account को switch कर लेना है तो मैं already state कर लिया हूँ इसके बाद यहाँ पे आपको option दिया है Google account कुछ phone में आपको यहाँ पे manager और Google account का option देखने को मलता है तो कुछ phone में आपको Google account बहला option देखने को मल जाता है दोनों same होता है तो मेरे phone में Google account शो करता है तो मैं यहाँ पे Google account पे क्लिक कर देता हूँ तो जैसे आब Google Account पे click तरोगे एक new page पेन हो जाएगा यहाँपे आपके option दिया है डाटा एन privacy तो Gmail account को delete करने के लिए आपको इस data and privacy पे click कर दिया है तो जैसे आप data and privacy पे click करोगे एक new page पेन हो जाएगा इसके बाद यहाँपे आपको सबसे नीची तरब स्क्रोल करके आजान तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे एक न्यूव पेज़ इपन हो जाएगा तो आपको थोड़ा सा वेट करना है इसके बाद यहाँ पर आपको अप्सन दिया है गूगल यूज यूर पास की टू कंफर्म इट्स रियली यू जी मिल आईडी यूर डिवाइस विल आस फॉर यूर फिंगर पीन फेस और स्क्रिन लॉक इसके बाद यहाँ अपको continue लॉक संदखरें का मलते है आपको Continue पर क्लिक कर देना है तो जीसे आप continue पर कलिक करओगे यह आपको Screen Lock एंटर कने की लिए बुलेगा या फिर आपना फिंगर पीन लॉक दे सकते हो तो मैं यहाँ पर देता हूँ तो जैसे आप अपना fingerprint lock sensor पे touch करोगए या पिर अपना pin एंटर करोगए mobile का कुछ इस तरह का page pin हो जाएगा delete your google account अगर आप चाहें तो यहां से अपना data को download कर सकते हो तो download करने के लिए आपको download your data पे click कर देना है और अपना data को download कर सकते हो इसके बाद यहां पे आपको नीची तरह स्कोल करना है आपका जो Gmail पे इतना भी message आया था और आपका YouTube channel delete हो जाएगा और calendar history भी delete हो जाएगा इसके बाद यहां पे आपको नीची तरह scroll करना है यहां पे आपको दो option दिया है आपको इस दोनों पे tick कर देना है तो यहां से आप चाहे तो read कर सकते हो जिसके यहां पे बोला है Yes, I want to permanently delete this Google account and all these data तो आपको इस दोनों option पे tick कर देना है तो मैं tick कर देता हूँ इसके बाद यहां पे आपको delete account वाल option देखने का मलता है आपको इस delete account पे click कर देना है तो जैसी आप delete account पे click कर ओगे page load होगा और यह आपको एक browser पे redirect कर देगा कुछ इस तरह का interface आ जाएगा इसके बाद यहां पे आपको same process repeat करना है data and privacy पे click कर देना है तो जैसी आप data and privacy पे click कर ओगे एक new page open हो जाएगा इसके बाद आपको सबसे नीचे के तरह पाजाना है ठीक है scroll करके यहां पे आपको इक option दिया है delete your google account तो आपको delete your google account delete your entire account and data पे click कर देना है तो जैसे आप इस पे click कर होगे page load होगा और यहां पे आपको अपना password एंटर करने के लिए बोलेगा तो अगर आपको password याद है तो एंटर कीजेगा अगर आपको password याद नहीं है भोल गए हो change करना चाते हो तो आप forget password पे click करके password change कर सकते हो तो इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना है Gmail का password कैसे change करें आप जरू जाके check out कीजेगा तो मैं यहापे अपना password एंटर कर देता हूँ password एंटर कर देने के बाद यहापे आपको next बला option देखने के बलता है आपको next पे click कर देना है तो जैसे आप next पे click करोगे page load होगा तो आपको थोड़ा सा wait करना है इसके बाद यहापे आपको option आएगा delete your google account download your data इसके बाद आपको नीची तरफ scroll कर देना है और यहापे आपको दोनों पे tick कर देना है तो tick कर देने के बाद यहापे आपको option देखने के बलता है delete account तो आपको इस delete account पे click कर देना है तो जैसे आप delete account पे click करोगे आपका account successfully delete हो जाएगा account deleted your google account and all his data have been deleted if you accidentally deleted your Google account you have a short amount of time to try to recover it अगर आप चाहे तो यहां से अपना account को recover कर सकते हो अगर आपने गलती से डिलेट कर दिया है तो इसी तरीके से आप अपने Google account या फिर Gmail account को डिलेट कर सकते हो 2023 में so friend thank you so much for watching this video I hope आपको वुडियो पसन आई होगी वुडियो पसन आई तो पीजिरो के लाइक की जिगा चैन पर पहली बारे तो प्लीज चैन को जिलो सब्सक्राइब ही जिगा जहीन वंदे मातरम